नमस्कार, मेरा नाम संजीव कुमार है। मेरी शैक्षिक योग्यता स्नातक तथा मैंने दो वर्ष का जेवटी का प्रशिक्षण डाइट जुखाला, जो कि जिला बिलासपुर में है, से प्राप्त किया है। मेरे ज़िले की विशेषता है कि यहाँ सभी शिक्षक भाईचारे की भावना रखते हैं तथा अपने काम के प्रति, शिक्षा के प्रति और बच्चों के प्रति समर्पित व ईमानदार हैं। मैं राजकीय प्राथमिक पाठशाला भटवाड़ा में जेवटी के पद पर कार्यरत हूँ और तकरीबन डेढ़ वर्ष से इस विद्यालय में अपनी सेवाएँ दे रहा हूँ। मेरे विद्यालय में चौदह बच्चे शिक्षा ग्रहण करते हैं और सभी बच्चे स्थानीय परिवेश से संबंधित हैं। मेरी समस्या थी कि जब लॉकडाउन में ऑनलाइन क्लासेस लग रही थी, तब बच्चों का रुझान पढ़ाई की तरफ़ कम था। तब श्री नारायण जी ने हमें बच्चों की रुचियों को बढ़ाने के लिए, उनके अनुसार गतिविधियों को अपनाने के लिए कहा और यह हमारे लिए बहुत ही उपयोगी साबित हुआ। मैंने श्री अरविंद सोसाइटी के ZIIEI कार्यक्रम से प्रशिक्षण प्राप्त किया और मैंने जाना कि बिना पैसे खर्च किए नवाचार किया जा सकता है। मैंने जाना कि किस तरह पत्थर, लकड़ी तथा अन्य चीज़ों की सहायता से पढ़ाई को, शिक्षा को रुचिकर बनाया जा सकता है। मैंने श्री अरविंद सोसाइटी के इनोवेटिव पाठशाला के प्रशिक्षण से प्राप्त सामग्री को, विधियों को मैंने अपनी कक्षा में किस तरह इम्प्लीमेंट किया, वो भी मैंने इस वेबिनार में भली भांति जाना। प्रशिक्षण से मुझे सहायता मिली कि मेरे दिमाग में जो गतिविधि चल रही थी, उसे मैं अच्छे ढंग से बच्चों के साथ क्रियान्वित कर सकूँ। श्री नारायण जी ने वेबिनार के माध्यम से इस महामारी के समय हमारा पथ प्रदर्शन किया। नारायण जी ने बताया कि किस प्रकार खेल खेल में और मनोरंजन के साधन से पढ़ाई को रुचिकर बनाया जा सकता है। श्री नारायण जी ने हमें तकनीकी शिक्षा का ज्ञान सभी शिक्षक साथियों को भली भांति दिया। और मैं अंत में कहना चाहूँगा कि श्री अरविंदो सोसाइटी तथा HDFC bank ने जो यह मंच प्रदान किया, उसके लिए मैं धन्यवाद करता हूँ और मैं आशा करता हूँ कि अगली बार जब भी श्री अरविंदो सोसाइटी ऐसा ही वेबिनार आयोजित करें तो मैं उसमें अवश्य शामिल होना चाहूँगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।